तो आज हम पढ़ रहे हैं क्लास 8 लर्न बैल साइंस का चप्टर नुमर 16 जिसके पार्ट 1 और पार्ट 2 में मैंने इस चप्टर को एक्स्प्लेइन किया था और इस वीडियो में हम इसके कौसन आंसर को गपर करेंगे अगर आपने एक्स्प्लेइनेशन वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो को डिस्केशन में उसका लिंक मिल जाएगा आपको तो आप वहाँ से जाके बोच कर सकते हो चलिए इस चप्टर की कौसन आंसर को हम देखते हैं अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वैल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि आपकी इस बुक के अपकमिंग वीडियो ज़के नॉटिफिक्शन आपको मिलते रहे हैं फर्स्ट कॉस्चन आपका मल्टिपल चोईस कॉस्चन है जिसमें यह वाला कॉस्चन दिखते हैं तो इसका जो टाइम पिरिएड होता है वो आपको होता है 29 देज का तो इसमें राइट आंसर है 29 देज फर्स्ट कॉस्चन है जो की अपनी पोजिशन पर फिक्स है जो मूब नहीं करता है तो वो है आपका पॉल स्टार टीक है जो की हमें से नौट डायरेक्शन में ही आपको दिखाए देता है और इसकी पोजिशन फिक्स है C वाला question है The pole star can be located with the help of यहनि pole star को हम कैसे locate कर सकते हैं तो जो और्सा मेजर की help से हम pole star को locate कर सकते हैं ठीक है Next question है और्सा मेजर क्या है Concentration है The concentration that looks like a distorted W और M मतलब हमें वो constellation बताना है जो की W या फिर M की shape का दिखता है तो वो है आपका Cassiopeia Cassiopeia जो constellation है वो आपके W की form में दिखता है या फिर आप M की form में कुछ को समझ सकते हो W या M Next यह वाला question है One light year is equal to One light year कितने distance के equal होता है तो उसका right answer है आपका A option 9.6 into 10 to power 15 meter की meter आपका one light year होता है ठीक है one light year light year distance को measure करने की unit है जो की far distance यानि बहुत ज़्यादा distance को measure करने के लिए हम use करते है जैसे planet के बीच में distance बगेरा ठीक है यह वाला question है the earth rotate from earth का rotation हमें सब west to east होता है answer second आगे हम देख रहे है fill in the blanks तो पहला है stars are manually made of stars जो होते हैं वो manually gases hydrogen और helium के ही बने होते हैं second question है आपका is a constellation that look like a hunter यानि कौन सा constellation है जो की एक hunter जैसे दिखाए देता है तो उसका right answer है आपका Orion यानि कि यानि कि जब हाप से ज़्यादा moon बिजीवल होता है तो उस condition में हम उसे क्या कहते हैं तो उसका right answer है बैक्सिंग गिब्बस moon ठीके फूर्थ question है एस्टरोड बैल्ट इस प्रिजेंट विट्विन दा और विट्स ऑफ मार्स और जूपिटर यानि कि जिस बैल्ट में एस्टरोड मूब करते हैं तो वो बैल्ट है आपकी मार्स और जूपिटर के बिट्विन जब मैंने चैप्टरोगे एस्प्रियन किया था तो मैंने इसको अच्छे से समझाता था तो आप वो वीडियो भी बहुच कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो आगे देखते हम यह वाला question the last four planets of the solar system are called solar system के जो last के चार प्लेनेट है ना उन्हें हम जोबियन प्लेनेट कहते हैं ठीक है और आगे के चार प्लेनेट होते हैं वो आपके inner प्लेनेट होते हैं फिर देखते हैं आप next question the inner planet of the solar system are made of inner planet जो होते हैं वो manually rocks के बने होते हैं जबकि जो बियन जो प्लेनेट है वो आपके gases के बने होते हैं next देखते हैं question number third understand the relation and fill in the blanks ठीक है हमें relation को एकर understand करना है और फिर उसी साफसरे आगे का जो relation है वो बनाना है जैसे देखो उर्सा मेजर उर्सा मेजर को हिंदी में हम बोलते हैं सब्त्रिशी इसी प्रिकार से औरियन को जो है हम हिंदी में कहते हैं मरक ठीक है मरक next step full moon full moon पूर्णिमा के दिन होता है और new moon होता है आपका अमाविश्या के दिन ठीक है और अर्थ का अर्थ एक बिलू प्रेनेट है इसी टाइप से आपका मार्स जो है एक red प्रेनेट है ठीक है तो यानि कि आपको सही से जो relation बनना है वो आपको बनाना है बीनस को हिंदी मे में कहते हैं mangal grae stars light and height stars के पास light और heat होती है जब कि planet के पास no light no heat statement है उनमें कुछ wrong है तो उन्हें हम correct करेंगे यानि जो आपको underline दिख रही है इसकी जगह पर क्या आएगा वो आपको बताना है Is the cold morning and evening star ठीक है तो morning और evening star आपका वेनस है Next is the largest planet of the solar system solar system का largest जो planet है वो Neptune नहीं है Neptune के जगह आपका Jupiter Next is is a yellow planet with rings यानि कि Uranus yellow planet है क्या No Uranus के जगह आप यहाँ पायागा Saturn Saturn rings वाला planet है और यह yellow color का है Next is the moon gravitational pull keep planet in their orbit यानि कि बाकी के planets को moon का gravitational जो है एक दूसरे से मतलब पुल करता है क्या तो यह wrong है क्योंकि बाकी के planets को सिर्फ Sun का gravition ही पुल करता है तो मुल की जगह क्या आएगा Sun Suns Gravition Gravitional Next is the first artificial satellite नहीं है इंडिया की जो first artificial satellite है वो है और यह वर्ट Next question है is the least dense planet तो list जो dense planet है जिसकी density water से भी कम है तो वो है आपका Saturn आगे देखते हम और सा major और सा minor यह planet है नो planet के जगह आपका आएगा Constellation यानिकि यह Constellation है Next is satellite that sent into space by man is called यानिकि इंसानों के दुबारा जो space में satellite sent की जाती है वो आपके natural satellite नहीं है कौन सी यह artificial satellite होती है तो यानिक जो underline है उसकी जगह की क्या आएगा मुने आपको सामने लिख दिया है राइट आंसर आगे दिख रहे हैं हम very short type की question answer जिनमें पहला question है what are the heavenly bodies that revolve around the planet यानिकि planet का राउंड जो heavenly body revolve होती है वो होती है satellite ठीक है natural satellite और artificial satellite दोनों ही revolve होती है what is the name of our galaxy तो our galaxy का नायम है milgivage ठीक है which star is nearest to the earth after the sun यानि sun के बाद ऐसा कौन से star है जो की हमारे earth के nearest है वो है आपका प्रोग प्रोग जिमा सेंचुरी तो यह वाला question है which constellation is also called little weird तो और्षा minor को हम बोलते है little weird और एक और होता है और्षा major उसको बोलते हम great weird यह दोनों ही constellation है आगे what is the other name of shooting star shooting star का other name meteor होता है आगे हम देख रहे हैं sort type के question answers तो पहला हम पढ़ते हैं define light year तो light year क्या है जिसे हमें define करना है तो देखो यह वाला आपका answer इसका the distance traveled by a light in a one year यानि कि एक year में light के दोवारा जो distance travel की जाती है वसे हम कहते है light year तो यह वाला जो रेडिकलर के define है यह आप इसमें लिख लीजिए next question भी है what is the solar system तो solar system का answer आपका यह है black वाला the sun and the sun and the celestial bodies such as planets, comets, asteroids and asteroids which revolve around the sun from the solar system मतलब यह सभी मिलके sun भी sun है planets है और comets है asteroids है meteoros है यह सारे मिलके एक solar system को तियार करते हैं सी वाला question है what are comets तो comets is an icy cosmic ball मतलब बरफ की एक तरह सी cosmic ball होती है which orbit the sun and while coming closer to the sun release gases यानि कि sun के पास में जब gas release होती है तो यह एक तरह सी उसमें से निकलते हैं तो वो comets होते हैं आगे है डिवाला question what is the pole star and why does it appears stationary यानि कि pole star क्या होता है और यह stationary क्यों appear होता है stationary का मतलब है कि pole star एक जगे fix ही appear होता है हमेशा ऐसा क्यों होता है ठीक है तो उसका answer आपको मैंने नीचे लिखा है यह वाला यह pole star एज़े brightest stationary star in north direction यानि कि यह हमें इसा north direction में हमें दिखता है और brightest है मतलब चमकदार है और stationary है मतलब fixed है अपनी position पे it appears stationary अब यह stationary क्यों appear होता है उसका reason नीचे लिखा है मैंने it appears stationary in the sky because it is positioned close to the line of earth axis यानि कि यह जो होता है यह हमारी earth axis की ही line में पढ़ता है ठीक है मैंने इस चीज को अच्छे से समझाए एक activity को दोगारा तो आप वहाँ से जाके समझ सकते हो आगे दिखते है नाच कुश्यों what are meteorites meteorites क्या है ठीक है तो उसका answer मैंने यह लगा है meteorites are object in the space that range in size from the dust grains meteorites जो होते हैं एक तरह से space में object होते हैं जो कि जिनकी size जो होती है dust grains ऐसी होती है मतलब कुछ small asteroid हम बोल सकते हैं ठीक है asteroid भी क्यों होते हैं यह भी rock particles होते हैं लेकिन यह बड़े होते हैं but meteorites चोटे होते हैं ठीक है think of them space rocks यहां पर लिखा भी है मैंने कि हम इनको space की rocks बोल सकते हैं ठीक है चोटे बहुत चोटे चोटे वेन meteorites enter earth atmosphere यह जो meteorites हमारे atmosphere में इंटर करते हैं तो high speed इनकी speed high होती है कि जिससे कि burn up हो जाते हैं मतलब भी जल जाते हैं ठीक है और इन्हें हम shooting star भी कहते हैं वह भी मैंने आप पर आपको लिखा है आगे हम देखते हैं app वाला question why does the moon look different every day मतलब मून जो है हमें every day different दिखाय देता है ऐसा क्यों होता है ठीक है एसा इसलिए होता है क्योंकि moon जो होता है देखो the moon does not emit light itself यानि moon जो होता है वो खुद तो light emit नहीं करता है मून जो होता है वो खुद अपनी light इमिट नहीं करता है मून अमेशा sun की light में ही क्या होता है? गलो होता है या फिर हम बोल सकते है कि moon जो होता है sun light में ही एक तरसी चमकता है यानि Sun की light जब reflected होती है तो वो चमकता है As the moon orbits the earth, the sun lights, different parts यानि कि moon जो होता है अपने orbit पे क्या करता है, revolve करता है तो जिस पार्ट पे मतलब sunlight गिरती है, तो वो ही पार्ट हमें दिखाई दिता है बाकी कादर पार्ट हमें दिखाई नहीं दिता है, इसलिए जो है moon का shape रोज ही change सा मतलब change जैसा ही दिखाई दिता है, तो यह आपके short type यहां complete है, आगे देखते है long type का जो question पहला है वो है आपका explain the atmospheric condition on the moon, यानि moon पर जो atmospheric condition होती है वो किस type की होती है, तो हमें उसको explain करना है तो उसका answer आपकी screen पे है first का answer देख लो आप the moon has no light, moon पर कोई light नहीं है ठीक है, क्योंकि moon की moon की खुदकी कोई light है नहीं है ठीक है, moon की cement होता है sunlight cement होता है, it's sun because it reflects the light of sun यानि कि वो sun की light को reflect करता है, यह यह चमकता है it is about बनफूर्ट the size of the earth, यानि कि अर्थ की size का बनफूर्ट part के about यह होता है, its surface has rocks, इसकी surface पर काफी rocks है, mountains है, और craters है, craters मिस गड़े हैं ठीक है, और craters बर formed when meteors hit it मतलब moon पर जो meteors है जब hit करते हैं, तो craters बन जाते हैं मतलब गड़े बन जाते हैं there is no air, यहां पर कोई air कोई भी water नहीं है hence life does not exist on moon यानि कि moon पर कोई life exist नहीं करती है, sound also cannot travel और sound भी यहां पर travel नहीं करता है because यहां पर atmosphere नहीं है the moon rotted on its own axis and also revolve around the earth moon जो होता है, खुद की axis पर भी revolve होता है और हमारी, sorry, खुद की axis पर भी rotate होता है और हमारी earth के चारतरप तो rotate करता ही है तो यह moon के atmosphere के बारे में कुछ है second question देखते हैं how can you locate the pole star with the help of Ursa Major यानि Ursa Major के help से हम क्या बोलते है pole star को locate करते हैं तो वो किस परकार से करते हैं तो इसका answer मैंने आप लिखा है कि the pole star can be located with the help of Ursa Major it is in a straight line with the two tails the two tail star of Ursa Major यानि कि Ursa Major जो बनता है तो उसमें जो tail star होते है तो उससे एक straight line दिखाए देती है it is interesting to know that Ursa Major appears to move around the pole star यानि कि Ursa Major जो होता है वो pole star के around ही move करता है तीक है अब यह आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि chapter आपने पढ़ा नहीं है तो आपको कैसे समझ में आ रही है next question है which are inner and outer planet of the solar system how do they differ मतलब जो inner planet है solar system की और outer planet है तो उनके बारे में बताना है और यह किस प्रकार एक दूसरी इस डिफरेंट है ठीक है तो उसका अंसरी हम देखते हैं third question यह आपका देखो चार planet तो आपके inner होते हैं उनमें आपको मरकरी वीनस अर्थ और मार्स यह चारो ही inner planet होते हैं और इन्हें हम terrestrial planet भी कह सकते हैं these planets have well-defined surface containing rocks and soil इन planets के पास अच्छी से defined एक तरह से अच्छा sun का atmosphere होता है मतलब rocks होती है और soil होती है जबकि जो outer planet होते हैं ठीक है वो gases के बने होते हैं और उनमें है आपका Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune ठीक है यह outer planet होते हैं यह जो भी planet भी कहते हैं पीछे हमने पढ़ाया भी और इनका जो surface है ठीक है वो जातर gases form से होता है मतलब gases form से बने होते हैं बस इतना difference में ठीक है आगे हम देखते है question number fourth 點 write a short note on any two constellation यहनी कि कोई भी दो asking Calculation के उपके हमें short note लेखना है तो इसमें और भी constellation है जैसे और और मैंने और इसा राया और यहाँपर любов को लिया है औरसा मेजर को भी ले सकते हो और बी कंस्टिलिशन है तो आप कोई भी द ले सकतो यहां पर तो इसके बारे में मैंने लिखा है देखो औरसा मैनर इस अल्सू हो नोन अज लिटल ब diez और औरसा मैनर को लिटल बियर कहते हैं और समेजर को लिटल वह सoi ग्रेट वियर कहते हैं ठीक हम अगर बोले तो इसको लगोग शबत्रीसी कह सकते हैं इस ग्रूप आप शबन स्टार यानि ओटसा माइनर और्उर उर्शा मीजर दोनों ही सवन स्टार की ग्रूप सोते हैं ठीक और उनने एक Polis Star भी होता है This constellation can be seen in Northern Sky Ursa Major और Ursa Minor दोनों ही Northern Sky में दिखाई दिते हैं मतलब ये दोनों सेम है ठीक है थोड़ा बहुत अंतर है इस टेल कांतर है बस इसमें इस टेल ये ऐसे होती है जबकि Ursa Ursa Major में टेल थोड़ी ऐसे होती है ठीक है ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है एक होता है आपका constellation Cassiopeia Cassiopeia देखो इट इस ये constellation in the Northern Sky ये भी Northern Sky में होता है और नेम डाप तर दा क्यून Cassiopeia मतलब एक क्यून थी Cassiopeia उसके नाम पर इसका नाम Cassiopeia रख गया है इस आलसू कॉल्ड इस आलसू कॉल्ड सर्मिस्ता इन हिंदी ठीक है इस गूरूप ओफ फाइव व्राइट इस्टार इसमें पांच व्राइट इस्टार होते है वन टू टू ट्री फोर फाइव ठीक है जैसा एक डागराम में देखा रहा है जैसे देखो यह तो बनेगा डबलू और उधर से देखोगे इदर साइट से तो एम देखेगा तो इस प्रकार से इनका इट्टू कंसलेशन के बारे में कॉस्टन फोर्ट में आपको बताना है कॉस्टन फाइव है डिस्टिंगस बिट्विन दा मेटियोर्स एंड मेटियोर्स तो मेटियोर्स और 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 मेटियोर्स जैसे ही हैं तो दिखू, they are meteorites that burn completely, इतना से difference है कि ये जो होते हैं, वो completely burn होते हैं, हमारी earth surface आने से पहले ही ये burn होते हैं ठीक है, और ये जो होते हैं, वो कुछ unburned होते हैं मतलब ये बिना जले होते हैं और they are small and very size, मतलब ये बहुत चोटे होते हैं, ये थोड़े इन से बड़े होते हैं and they do not cause any damage on the earth, मतलब जब ये हमारे जमीर पर गिरते हैं meteorites तो ये ज़्यादा डेमेज नहीं करते हैं क्यों नहीं करते ज़्यादा डेमेज, क्योंकि ये already burn हो चुके होते हैं और ये finish हो चुके होते हैं और जबकि इन से जो है, मतलब meteorites से ज़्यादा डेमेज हमारे surface पर होता है तो ये कुछ इन में difference था ठीक है, और ये आपके long time cancer भी पूरे हो चुके हैं तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को अगर आप देख रहे हो तो एक like बटन ज़रूर प्रेस करें ठीक है, like बटन प्रेस करने का कोई आप से चार्ज नहीं है so enjoy and do do your study proper, thank you मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके जानकरे के लिए मैं बता दूँ कि learn well science के मैंने आपके सारे chapters, यानि कि chapter 1 से लेके chapter 16 तक सारे इस चैनल पर पर प्रवाइड किया है, आपको ठीक है, आप कोई भी chapter की अच्छे से study कर सकते हो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्स